नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत तगड़ी स्टडी शेयर करने वाला हूं जो मैंने लास्ट 3-4 घंटे 5 घंटे लगा करके पढ़ी है। सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में बताऊंगा मैं और सीधे की पॉइंट्स के ऊपर जाएंगे। आपको पता है ये वीडियो सुबह साढ़े छह बजे के आसपास आती है, तो जो भी मैं हर दिन सीखता हूँ आपके साथ शेयर करता हूँ और शॉर्ट वर्जन में शेयर करता हूँ। अगर आपको ये एफर्ट पसंद आते हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना, क्योंकि इसी तरीके से आपकी नॉलेज भी बढ़ रही है, मेरी नॉलेज भी बढ़ रही है और इन सारी चीजों को जब हम कोरिलेट करेंगे तो हमारा मार्केट को देखने का पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा, because market हमेशा सेम नहीं होती, राइट। और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, ट्रेडिशनल वे फॉलो करते हो, सारे यूट्यूबर्स को देखते हो, तो ये जो पर्सपेक्टिव है ये शायद आपको थोड़ा हटके देखने को मिले, क्योंकि अब यहाँ पे एक रिसेंट पब्लिश हुई स्टडी और आप कह सकते हो यूटीआई ने एक इंटरव्यू भी दिया। यूटीआई जो है वो इंडिया का सबसे पुराना म्यूचुअल फंड है। इवन आप कह सकते हो सबसे पहला जो एएमसी फॉर्म किया गया था उसका नाम था यूटीआई। अब यूटीआई ने एक स्टडी पब्लिश करी 2003 से लेकर के 2015 तक की कि भाई अब इसको 15 साल हो चुके हैं। वैसे काफी पुराना ये म्यूचुअल फंड स्टैब्लिश हुआ था 1968 में, लेकिन उस समय का इनके पास इतना ज्यादा डेटा है नहीं। इनका जो मेजर डेटा आया, क्योंकि पुराने टाइम पे आपको पता है ज्यादातर लोग म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट नहीं करते थे, तो जो मेन डेटा लिया इन्होंने 2003 से लेकर के 2005 के बीच में लिया। और उन्होंने ये पूछा गया उनसे कि भाई आपके जो फंड है उसने बहुत अच्छे रिटर्न दिए हैं, 20% सीएजीआर के रिटर्न दिए हैं और मिड कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड की बात हो रही है यहाँ पे, तो कैसा रहा ये वाला म्यूचुअल फंड, कैसा, क्या ये अच्छा म्यूचुअल फंड है? और यहाँ पे तो लोगों ने बहुत पैसा बनाया होगा, because हम सबको पता है म्यूचुअल फंड सही है, म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म में पैसा बनता है और जो आपके इन्वेस्टर्स होंगे उन्होंने तो करोड़ों रुपए बना दिए होंगे, लेकिन आज तक किसी का नाम सामने नहीं आता। आप जब भी गूगल करोगे कि भाई करोड़पति फ्रॉम म्यूचुअल फंड, आप देखोगे किसी भी एक बंदे का नाम सामने नहीं आता कि किसी ने 50 करोड़ बनाए हैं या किसी ने 100 करोड़ बनाए, अभी तक किसी का नाम सामने नहीं आता। तो ऐसा क्यों है? या आपके साथ कौन सा ऐसा बंदा है जो कि 15 साल तक टिका हुआ है, किसी ने ये जो पूरे पैसे बने हैं इसका फायदा उठाया या नहीं उठाया? तो यूटीआई का कहना क्या था मैं आपको बताता हूं और आप सरप्राइज हो जाओगे। उन्होंने बोला जब से हमारा म्यूचुअल फंड शुरू हुआ, कोई एक पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड, उन्होंने बोला सिर्फ और सिर्फ 3 ऐसे बंदे हैं जो वो पूरे साल सर्वाइव कर पाए 2003 से लेकर के 2015 तक, और वो शायद उससे पहले भी इन्वेस्टेड थे इस म्यूचुअल फंड के साथ, और उन्होंने मैक्सिमम पैसे बनाए हैं। क्या उन्होंने भी करोड़ों रुपए बनाए? नहीं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट अमाउंट छोटा था तो इसलिए करोड़ों रुपए नहीं बने, एंड it's fine. लेकिन यहाँ पे एक की पॉइंट है जो आपको समझना चाहिए, वो ये है कि 2003 से लेकर के 2015 तक सिर्फ और सिर्फ 3 ऐसे लोग थे जो कि यूटीआई के साथ जुड़े हुए थे, और उस समय पे ना निप्पॉन इतना ज्यादा पॉपुलर हुआ करता था, QUANT तो था ही नहीं, उसका एग्जिस्टेंस ही नहीं था, और बहुत सारे म्यूचुअल फंड थे ही नहीं। और उस समय पे डेटा you know analyse करना, पब्लिश, पब्लिकली अवेलेबल होना वो भी मुश्किल है। अभी भी आप जाकर के देखोगे तो मैक्सिमम पुराना से पुराना डेटा आपको 2010 या 2012 के आसपास दिखता है, उससे पुराना डेटा आपको इंटरनेट पे नहीं दिखेगा किसी भी म्यूचुअल फंड का। तो इससे आपको एक चीज समझ आ गई कि अगर हम बात करें FUND Manager की या फिर जो म्यूचुअल फंड के अंदर एक्चुअली बंदे काम करते हैं, जो एएमसी हैं, उनके पास भी कोई ऐसा बंदा नहीं है जो वो बोल सकते हैं कि जो 20% हमने बनाए उसका बेनिफिट कोई एक बंदा ले पाया। क्या इसके अंदर बंदों की गलती है जो भी इन्वेस्ट कर रहे हैं आपकी और मेरी गलती है? नहीं, आपकी और मेरी गलती नहीं है। क्या म्यूचुअल FUND Manager की गलती है? नहीं, उसकी भी गलती नहीं है, क्योंकि जो हमें सिखाया गया है ट्रेडिशनल वे में कि भाई 15 साल में 20% के सीएजीआर बनेंगे, वो उन्होंने डिलीवर करा। उनकी गलती नहीं है, हमारी गलती नहीं, क्योंकि हमने इन्वेस्ट किया बट हम लंबे समय तक टिक नहीं पाए। बट प्रॉब्लम्स क्या आई जो रियल लाइफ में कोई फेस नहीं करता, जो आपको आज हर एक इंसान बेच रहा है यूट्यूब के ऊपर long term long term long term, लेकिन प्रॉब्लम क्या है 15 साल के इन्वेस्टिंग के अंदर? तो उन्होंने मुझे कुछ की पॉइंट्स समझाए और मैंने रिसर्च के अंदर, बाकी सारे रिसर्च के अंदर देखा और कुछ हद तक सिमिलर की पॉइंट और जो रियल लाइफ में इंपैक्ट करते हैं वो की पॉइंट्स मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, उस पर आप बात करते हैं। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आप अवेयर हो इस पॉइंट से, ये इंपॉर्टेंट है। मेरे को कोई शौक नहीं है आपको डराने का, मैं आपको रियलिटी समझाने वाला हूँ कि 15 साल की जर्नी कैसे होने वाली है आपकी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहली चीज, 2003 से दो हज़ार पा-, 2003 से लेकर 2015 तक सिर्फ 3 लोग टिक पाए उस एक म्यूचुअल Fund में। दूसरी चीज, जो होल्डिंग पीरियड है वो बहुत ज्यादा बड़ा है, मतलब आप 15 साल के लिए एक mutual fund के साथ कनेक्ट होने वाले हो। जब आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करोगे तो वहां पे वो म्यूचुअल फंड अंडर परफॉर्म भी करेगा, आउट परफॉर्म भी करेगा, आपके लिए रिटर्न निकालेगा भी और आपके लिए नहीं भी निकालेगा। लेकिन उसके बावजूद अगर आप पोर्टफोलियो को चर्न नहीं करते बिल्कुल भी, आप मैं कह रहा हूँ एकदम ट्रेडिशनल वे फॉलो करते हो और अगर आप इन्वेस्ट करते रहते हो तो आपके पैसे बन जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये फिजिबल क्यों नहीं हो पाता? सबसे पहला रीजन ही है होल्डिंग पीरियड। 15 साल के अंदर आपको मैक्सिमम टाइम क्या दिखता है? 70% ऑफ the time market नहीं चलती। आपने ये जो लास्ट 3-4 साल के रिटर्न देखे हैं, अगर आप ये सोचो कि ऐसे रिटर्न बनते नहीं बनते, 70% ऑफ the time market नहीं चलती। मार्केट क्या करती है? मार्केट कंसोलिडेट करती है, मतलब एक चैनल पकड़ती है, उसके बीच में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करती है। अब आप ये मत सोचो कि आप कितने इंटेलिजेंट हो, राइट? मुझे पता है आप लोग काफी इंटेलिजेंट हो, लेकिन मैं बस ये मानूंगा कि अगर इस चैनल को या एक वीडियो से किसी भी एक बेसिक इंसान का you know भला होता है, जो ये सोच करके आ रहा है कि भाई आ, मेरे को पैसे बनाने हैं म्यूचुअल Fund में, पैसे एकदम से बन जाएंगे, नहीं बनेंगे, because 70% of the time नहीं चलती मार्केट। अब क्या एक रिटेल इन्वेस्टर में या एक ऐसे इन्वेस्टर में जिसको, जिसके पास इतना पेशेंस नहीं है, अगर मैं आपसे बोलूंगा कि भाई पैसे आपको आज चाहिए, कल चाहिए या परसों चाहिए, आप बोलोगे भाई परसों दे दो, ठीक, ठीक है, लेकिन आप क्या 15 साल तक इन्वेस्ट कर पाओगे? नहीं। एक बेसिक एग्जांपल देता हूँ, क्या पीपीएफ में आपको पता है कि बहुत अच्छे रिटर्न मिलते थे पहले, 10% के आसपास के रिटर्न भी पीपीएफ ने दिए थे। कितने लोग पीपीएफ में you know complete कर पाते थे टेन्योर? बहुत सारे कर पाते थे। पता है क्यों? क्योंकि वहां पे लॉक इन आता था, आप चाह के भी नहीं निकाल सकते थे, एक सर्टेन अमाउंट तक ही निकाल सकते थे, उसके बाद नहीं निकाल सकते थे। mutual fund में ये चीज नहीं होती। क्यों?
अब आप ये मानो कि कोई इंसान एफडी करा रहा है, उसके एफडी के पैसे रेगुलर बेसिस पे इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन म्यूचुअल फंड कंसोलिडेट कर रहा है, उसके मन में सबसे पहले क्या आएगा, यार मेरा म्यूचुअल फंड ही खराब है, मेरे को इसको बेच देना चाहिए, मेरे को किसी दूसरे में चले जाना चाहिए, अगर उसका जाने का मन है तो। लेकिन ये टाइम आपको समझ आना चाहिए कि भाई अब ये टाइम है जब आपको पेशेंस दिखाना है, क्योंकि अगर एक म्यूचुअल फंड नहीं चल रहा तो दूसरा भी मोस्ट प्रॉब्ली नहीं चलेगा। कंसोलिडेशन वाली मार्केट है ये, मैं 2003 से 2015 की बात कर रहा हूँ, आने वाले टाइम पे आगे की भी बात करेंगे। सेकंड चीज जो निकल करके आई वो आई कि जो मार्केट है वो ग्रो नहीं करती। वो ग्रो क्यों नहीं करती? बिकॉज 70% मार्केट कंसोलिडेट करती है, 20% के आसपास मार्केट ग्रो करती है और 10% के आसपास मार्केट गिरती है। मतलब अगर आप 10 साल का टाइम लोगे तो 7 साल मार्केट ने सिर्फ कंसोलिडेट करा है, ऐसे जाके ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब स्ट्रेट 7 साल नहीं होंगे, बीच बीच में चलेगी, बीच बीच में कंसोलिडेट करेगी, बीच बीच में गिरेगी भी। तो इस तरीके से पूरे 15 साल यहाँ पे बनेंगे। तो इस वजह से आ, आप ये नहीं कह सकते कि भाई पैसे नहीं बने मेरे, पैसे इसलिए नहीं बने बिकॉज मार्केट इसी तरीके से चलती है। सेकंड चीज, अब काफी सारे लोग आए म्यूचुअल फंड के अंदर और उन्होंने बोला, और ये यूटीआई के कहने का मतलब है, यूटीआई ने बोला है, निपॉन ने बोला है, ये सेम वर्ड्स की बात कर रहा हूँ कि लोग सबसे ज्यादा पैसा डालते हैं जब मार्केट ऊपर होती है और उसके बाद क्या प्रॉब्लम होती है। आपने ऊपर पैसा डाला, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप बोलोगे भाई अलग अलग वीडियो में कॉन्ट्रडिक्शन करते हो, वीडियो का कॉन्सेप्ट समझोगे आप तो आपको समझ आए। देखो, आपने ऑल टाइम हाई के आसपास पैसा डाला, कोई इशू नहीं, आपने डाल दिया, बढ़िया, क्योंकि आज आपने डाला है, आज से 10 साल के बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये मार्केट ऑल टाइम हाई था यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आज का हाई कल का लो हो जाएगा, कल का सपोर्ट हो जाएगा, ये समझो। अगर आप ये कॉन्सेप्ट के साथ जाते हो कि भाई मेरे को 15 साल तक ही जाना है, तो आप कभी भी उठ करके, मतलब आप नींद से सो करके उठो और दे दनादन 1 करोड़ की इन्वेस्टिंग, एक, एक लाख करोड़ का लमसम कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये क्लियर है कि भाई 15 साल है। पता है क्यों प्रॉब्लम क्या होती है? जब एक रिटेल इन्वेस्टर आता है बुल रन में, और ये देखा गया, डेटा प्रूव करता है कि भाई सबसे ज्यादा अकाउंट ओपन होते हैं जब बुल रन का पीक होता है, और जैसे ही बेयर रन का एक साल निकलता है 60% के आसपास जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं वो बंद कर देते हैं एसआईपी या इन्वेस्ट ही नहीं करते, और ये उस समय पे वो लॉस बुक करते हैं। इसलिए मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। मैं दोबारा सेम चीज बोलूंगा, हो सकता है आप इंटेलिजेंट हो तो ये पॉइंट शायद आपके लिए नहीं है, बट अगर आप किसी को जानते हो तो आप उसको डेफिनेटली शेयर कर सकते हो। लेकिन मेजोरिटी में प्रॉब्लम क्या आती है, लोग आते हैं ऑल टाइम हाई के आसपास, फिर इन्वेस्ट करते हैं, फिर मार्केट गिरती है, 2 3 4 साल तक नहीं चलती। स्मॉल कैप कैटेगरी की, मिड कैप कैटेगरी की शायद 1 साल तक ना चले, लार्ज कैप कैटेगरी की हो सकता है ब्रेक इवन के आसपास आ जाए 1 से 2 साल के अंदर कि भाई गिर गए और वापस से थोड़े बहुत रिकवर कर गए। अब यहाँ पे किनको दिक्कत होगी, एक बंदा सोचो, आप एक उस, उस बंदे से सोचो कि जिसको ना किस लोगों ने बोला है कि यार तू बिल्डिंग पे चढ़ जा, बिल्डिंग पे चढ़ जा, बिल्डिंग पे चढ़ जा। उसने देखा कि 4 लोग बिल्डिंग पे चढ़े और गिरे, उनको कुछ ही नहीं हुआ, वो काफी एक्साइटेड हो गया। उसने बोला भाई मैं भी करूंगा, मैं भी करूंगा, मैं भी करूंगा। नया है, उसे नहीं पता, सिचुएशन नहीं पता, कुछ नहीं पता, उसको बिल्डिंग पे चढ़ा दिया, आंख बंद करके और बोल दिया, धक्का मार दिया। अब वो एकदम से गिरा, तो जब वो गिर रहा होगा तो उसके दिल में क्या होगा, उसके दिल में हवा खराब हो जाएगी उसकी, भाई अब तो मैं मर गया, अब तो हो गया काम खराब, अब जिंदगी में कुछ नहीं हुआ। नीचे जाली है, वो गिरेगा तो उसे पता चल जाएगा हाँ भाई जाली है, लेकिन वो जो टाइम बीता उसका ऊपर से नीचे गिरने का, वो सोचो नर्क बन जाएगा और कितने लोग होंगे जिनको बीच में हार्ट अटैक आ जाएगा। तो बीच में हार्ट अटैक आने का क्या मतलब है कि भाई आपको ऑल टाइम हाई पे लोगों ने बोला खरीदो खरीदो खरीदो, पंद्रह साल में पैसा बनेगा, उन्होंने खरीदा, मार्केट गिर गई। अब जब मार्केट गिर रही है ना, उस बंदे की हालात सोचो जिसको किसी ने नहीं बताया कि मार्केट गिरेगी तो भाई इतनी गिर सकती है और इतने टाइम तक रिकवर नहीं करेगी, ठीक है। उसको बीच में ही हार्ट अटैक आया, मतलब वो बीच में ही रिडीम करके भाग गया कि भाई मार्केट ही खराब है, वो बेचारा दोबारा आएगा नहीं। क्यों? क्योंकि उसको कोई बता नहीं रहा। अब उसको छत पे ले जाओ और उसको बोलो नीचे जाली है, देख ले, यहाँ से गिरेगा तो डर लगेगा, थोड़ी प्रॉब्लम भी होगी, ठीक है, थोड़ा मतलब परेशान भी होगा, जैसे बंजिंग जंपिंग में होता है, लेकिन ऑलमोस्ट गारंटी है 80-90% कि आप गिरोगे तो जाली संभाल लेगी, क्योंकि 2-3 लेयर है वहां पे, तो आपको मरोगे नहीं एटलीस्ट आप, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा हाथ पैर टूट सकते हैं मैक्सिमम वर्स्ट केस कंडीशन में। तो बंदा गिर रहा है तो उसको पता है अपने रिस्क पे, हो सकता है उसको बीच में हार्ट अटैक फिर भी आ जाए, लेकिन चांसेस उसके बहुत कम हो जाएंगे, ठीक है, कि भाई गिर गया तो उसको पता था हाँ भाई मैं गिर रहा हूँ इस पे। तो मेरा मानना यह है कि अगर आपको कोई ऑल टाइम हाई पे खरीदवा रहा है तो आपको सारे प्रो पता है, कौन बताए, जो मैं इस चैनल पे बताता हूँ लोग बोलते हैं भाई नेगेटिव हो आप, मैं भाई उस बिल्डिंग में आपके साथ खड़ा हूँ ऊपर, मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है, आप मेरे से पूछो भाई कूद जाऊं, तो मैं बोलूंगा भाई कूद जाओ, लेकिन ये ये दिक्कतें हो सकती हैं, आपकी मर्जी है आपको कूदना ही नहीं कूदना। नेगेटिव होना मेरा काम नहीं है, लेकिन मैं अंधे की तरह आपको धक्का नहीं दे सकता, और ये इस चैनल का मोटिव है, क्योंकि भाई मेरे को लोगों ने दिया है तो मैं ये चीज आपके साथ नहीं करने वाला। तो जब म्यूचुअल फंड में लोग आते हैं तो वो वॉलेटिलिटी को नहीं समझते, वो सोचते हैं कि भाई ऊपर खरीद लेंगे पैसा बन जाएगा, गिरते हैं लोग निकल जाते हैं, लेकिन वो ये नहीं समझते कि भाई मार्केट रिकवर करती है, क्योंकि आपकी इकोनॉमी रिकवर कर रही है ना। आप कहते हो भाई देश है हमारा, वो चलेगा, you know सबसे नंबर वन बन जाएगा, बने ना बने नंबर वन, हो सकता है बन भी जाए से बीस तीस साल बाद के बाद, इस वजह से आपके पैसे ही बन जाए, लेकिन जब वो बीस तीस परसेंट गिरे, ठीक है, तो क्या आप वहां पे हो, क्या आप सस्टेन कर पाए, क्या आपने फिर भी पैसा डाला? ये क्वेश्चन आपको खुद से पूछना है जब आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो। इसी के साथ साथ कोई रिटर्न नहीं बने, इस वजह से लोग छोड़ देते हैं कि भाई उन्होंने पैसा डाला, कंसोलिडेशन मार्केट थी और कोई रिटर्न नहीं बने, एक डेढ़ दो साल में लोग एग्जिट कर गए। और ये कुछ मेजर पॉइंट्स निकले हमारे, जितने भी हमने इंटरव्यूज देखे, जितने भी हमने आर्टिकल पढ़े, जब मैं कोरा पे जाकर के रिसर्च कर रहा था कि भाई अपने एक्सपीरियंसेस बताओ आपकी, भाई आपने क्यों निकाला म्यूचुअल फंड से, क्यों एग्जिट किया, तो बहुत सारे कॉमन क्वेश्चंस और कॉमन आंसर मिले कि ये कुछ मेजर रीजंस है जिस वजह से म्यूचुअल फंड अपने आप में बहुत अच्छे रिटर्न देता है, लेकिन एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर वहां से वो रिटर्न नहीं अचीव कर पाता, क्योंकि वो ये सारी चीजें नहीं समझता, उसको धक्का दे देते हैं बिना एजुकेट करे हुए। और आप उनको ज्यादा प्रायोरिटी दे सकते हो जो आपको बोलेंगे भाई कूदो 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 कूदो, लेकिन जब आप गिरोगे ना तो आपको इस चैनल की डेफिनेटली याद आएगी कि भाई ये बंदा था जो आपको एटलीस्ट सही से समझा रहा था, आपको बता रहा था। उसके बाद आपकी रिस्क एपेटाइट के हिसाब से आप रिस्क ले रहे थे। और मेरा सिर्फ काम ये है, चाहे दो सब्सक्राइबर कम आ जाए, बट भाई झूठ बोल करके कोई काम नहीं करना, राइट। वीडियो पसंद आई है, नॉलेज समझ आई है, क्या हमने सीखा आज ये समझ आया है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.